हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome to my YouTube channel taste Delica. आज हम बनाएंगे चाइनीज़ स्टाइल masala maggi. इसके लिए मैंने लिए हैं दो maggi के पैकेट, एक कटोरी कटे हुए प्याज, आधा कटोरी कॉर्न्स, तीन से चार हरी मिर्च, तीन से चार लहसुन और आधा कटोरी कटी हुई शिमला मिर्च। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में मैंने पानी लिया है। पानी को बॉईल होने के बाद इसमें मैं maggi डाल, maggi को ज़्यादा टुकड़े करके नहीं डालना है। हम देखेंगे maggi में जैसे ही बॉईल आ जाएगा, इसे बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है जिससे कि maggi स्टिकी हो जाएगी। maggi को एक दूसरे बर्तन में निकाल के उसमें एक छोटा चम्मच ऑयल का डाल के ऑयल को अच्छे से मिला लेना है ताकि maggi जो है स्टिकी ना। एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसके बाद मैं इसमें बारीक चॉप किया हुआ लहसुन डाल रही हूँ। लहसुन जैसे ही सुनहरा हो जाएगा इसके बाद इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ। हरी मिर्च फ्राई होने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कटे हुए प्याज। प्याज को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। प्याज जैसे ही गोल्डन हो जाएगी इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ कटी हुई शिमला मिर्च। इसके बाद इसमें डाल रहे हैं कॉर्न्स। इनको अच्छे से मिला लेना है। ये तेल में जैसे ही थोड़े गोल्डन हो जाएंगे इसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच डालेंगे ऑरिगेनो। इसके बाद इसमें नमक डालेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इन्हें अच्छे से मिला लेना है। आप देखेंगे सब्जियों को बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं होने देना है। इसके बाद इसमें मैं मिला रही हूँ maggi masala. मसाले को सब्जी में अच्छे तरीके से मिलाना है। जैसे ही मिल जाएगा इसके बाद इसमें अब हम बॉईल की हुई maggi डालेंगे। maggi को मसाले के साथ अच्छे से मिला लेंगे और इसे सिर्फ दो मिनट के लिए पकने देना है। दे, आप देखेंगे हमारे नूडल्स कितने अच्छे से बन गए हैं। ये बिल्कुल चाइनीज़ स्टाइल masala maggi बन गई है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल टेस्ट डेलिका को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.